मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गुरुवार को नालंदा के राजगीर जू सफारी में चल रहे विकास कार्यों का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान मुख्यमंत्री एक इलेक्ट्रॉनिक बस में सवार होकर जू सफारी का भ्रमण करने निकले, तभी खुले में घूम रहा एक बाघ उनकी बस के सामने आ गया। मुख्यमंत्री ने बस रुकवाकर बाघ का दीदार किया। भ्रमण कर लौटने के बाद उन्होंने कहा कि जू सफारी में जानवर खुले में घूमते रहेंगे और यहां की गाड़ी में बैठकर लोग उनका आनंद उठा सकेंगे। इसके लिए सुरक्षा के सभी प्रबंध किए जा रहे हैं। नीतीश कुमार ने कहा कि आज उन्होंने खुले में बाघ और शेर को घूमते देखा। उन्होंने यह भी कहा कि राजगीर जू सफारी में और भी बाघ और शेर लाए जाएंगे। Bhagalpur में बाढ़ पीड़ित लगातार अपनी मांगों को लेकर सड़क पर उतरकर प्रदर्शन कर रहे हैं। ताजा मामला सराय चौक का है, जहां टीएनबी कॉलेजिएट स्कूल के बाढ़ राहत शिविर में रह रहे बाढ़ पीड़ितों ने जिला प्रशासन के द्वारा राहत शिविर में दिए जा रहे भोजन बंद किए जाने को लेकर विश्वविद्यालय होते हुए नाथनगर जाने वाली सड़क पर बैरिकेडिंग लगाकर आवाजाही को घंटों बाधित कर दिया। इस दौरान प्रदर्शनकारी जिला प्रशासन और नाथनगर के अंचलाधिकारी के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी करते दिखे। आक्रोशित बाढ़ पीड़ितों ने कहा कि वे सभी नाथनगर प्रखंड के शंकरपुर चवनिया दियारा और दिलदारपुर दियारा के रहने वाले हैं और गंगा के जलस्तर में वृद्धि के कारण उन सबों के घरों में बाढ़ का पानी प्रवेश कर गया था, जिसके बाद जिला प्रशासन के द्वारा उन सबों को राहत शिविर में रखा गया था। लेकिन अचानक जिला प्रशासन के द्वारा पंचायत चुनाव को लेकर आचार संहिता की दुहाई देते हुए शिविर में बन रहे बाढ़ पीड़ितों के भोजन को बंद कर दिया गया है, जबकि अब तक उन सबों के घरों से बाढ़ का पानी नहीं निकला है। वहीं बाढ़ पीड़ितों के द्वारा जाम की सूचना मिलने पर ततारपुर थाना के सब इंस्पेक्टर पूर्णेंदु कुमार दल बल के साथ जाम स्थल पर पहुंचे और लोगों को समझा बुझाकर जाम खुलवाने का प्रयास किया, लेकिन आक्रोशित बाढ़ पीड़ित जाम स्थल पर नाथनगर के अंचलाधिकारी को बुलाए जाने की मांग को लेकर अड़े रहे। दो घंटे के बाद नाथनगर के अंचलाधिकारी स्मिता झा बाढ़ पीड़ितों की सुध लेने घटनास्थल पर पहुंची और बाढ़ पीड़ितों को दिए जाने वाले भोजन को लेकर वरीय अधिकारियों से बात कर आगे की कार्रवाई की बात कही। साथ ही अंचलाधिकारी ने सरकार के द्वारा बाढ़ पीड़ितों को दिए जाने वाले सभी सुविधाएं जल्द से जल्द मुहैया कराए जाने की बात कही।
स्थिति अब नहीं है। जो ये बाढ़ राहत शिविर है वो हम नहीं चला सकते हैं।
तो आज आज से बंद हो जाएगा शिविर।
हाँ, शिविर तो बंद हो गया है, बाकी जो इनकी समस्याएं हैं उसके लिए तो हम लोग हैं ही, प्रशासन इनके साथ ही है। तो जो बिजली, पानी और टेंट का है वो हम लोग उपलब्ध करा रहे हैं।
भोजन का
भोजन नहीं कर अभी करा सकते हैं हम।
क्या बढ़िया अधिकारियों से बात बात
इनके डिमांड है तो हम बिल्कुल, मेरा काम है आगे डिमांड इनका ले जाना, वो तो हम ले जाएंगे। लेकिन आचार संहिता भी लागू हो गया है और बाढ़ की स्थिति भी सामान्य हो गई है, इसलिए देखते हैं इसके बारे में क्या कर सकते हैं।
लालू के बड़े बेटे Tej Pratap दिल्ली में अपने पिता लालू यादव से मुलाकात कर पटना वापस आ गए हैं। पटना एयरपोर्ट पर जब पत्रकारों ने Tej Pratap से पूछा कि आपके करीबी मित्र आकाश यादव ने लोजपा का दामन थाम लिया है, इसके जवाब में Tej Pratap ने कहा कि लोकतंत्र में सभी को अधिकार है, वो कहीं भी जा सकता है। जब पत्रकारों ने उनसे यह पूछा कि आकाश यादव के जाने से आपको कितनी हानि हुई, तो उन्होंने जवाब दिया, हानि मुझे नहीं आपको हुई है। इसके बाद Tej Pratap के समर्थक एयरपोर्ट पे ही Tej Pratap भैया जिंदाबाद के नारे लगाने लगे और वो कार में सवार होकर अपने सरकारी आवास रवाना हो गए।
है क्या लगता है आपको क्षति है क्या? युवा नेता थे,
अरे अरे लोकतंत्र है, अब लोकतंत्र में सबको अपना आज़ादी होता है बात रखने का या जिसको जहाँ जाने का।
मतलब आपको लॉस होगा क्या कुछ?
आपको लॉस हो गया है?
नहीं, जैसे आपको कुछ लॉस होगा क्या? छात्र नेता थे वो आपके मजबूती।
आपको लॉस हो रहा होगा।
सुल्तानगंज अगवानी के बीच गंगा नदी में एसपी सिंगला कंस्ट्रक्शन कंपनी के द्वारा निर्माणाधीन पुल निर्माण कार्य कराया जा रहा है। चोरों द्वारा बुधवार को 15 बैटरी चोरी कर लेने की सूचना पुल निगम कर्मियों को मिली थी। जब इसकी छानबीन की गई तो पता चला कि लोहे का भारी भरकम पुल निर्माण सामग्री भी चोरी कर उसे कबाड़ खाने में बेच दिया गया है। पुल निगम के कर्मियों के द्वारा इसकी शिकायत थाने में की गई, जिसके बाद देर शाम सुल्तानगंज थाना पुलिस ने दिलगौरी मोड़ के समीप कबाड़ी की दुकान से लगभग 40 लाख रुपए के centering plate, turn buckle, channel, U jack, MS plate, pipe सहित अन्य सामग्री बरामद की। शुक्रवार को एसपी सिंगला कंस्ट्रक्शन कंपनी के कर्मियों के द्वारा सुल्तानगंज थाने को लिखित आवेदन देकर अज्ञात चोरों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है। वहीं सुल्तानगंज के सीतारामपुर मोहल्ले के रहने वाले कबाड़ खाने के संचालक ब्रह्मानंद चौधरी, बमबम उर्फ पवन चौधरी, समीर कुमार उर्फ टुल्लू को गिरफ्तार कर कबाड़ खाने को सील कर दिया गया है। घटना के बाबत कंपनी के कर्मी मीडिया के सामने कुछ भी बोलने से कतरा रहे थे। इससे साफ जाहिर होता है कि पुल कर्मियों की मिलीभगत से उक्त सामग्री को मशीन से उठाकर लाया गया है। फिलहाल पुलिस सभी बिंदुओं पर जांच कर रही है। बिहटा में बनने वाला एयरपोर्ट छपरा नहीं जाएगा, बिहटा में ही बनेगा। बिहार सरकार के जमीन अधिग्रहण पर नागरिक उड्डयन मंत्रालय को जानकारी मुहैया करा दी गई है। हाल में ही एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के हवाले से एक रिपोर्ट में कहा गया था कि जमीन की कमी के कारण बिहटा एयरपोर्ट को छपरा शिफ्ट किया जा सकता है। बिहार के जल संसाधन मंत्री संजय झा ने बिहटा एयरपोर्ट को लेकर सरकार की ओर से बड़ी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार ने केंद्र सरकार को बिहटा में जमीन उपलब्ध करा दी है। केंद्र सरकार की ओर से निर्माण कार्य शुरू कराना है, डेवलपमेंट की जिम्मेदारी उनकी है। संजय झा ने कहा कि सिविल एविएशन मंत्रालय ने पटना एयरपोर्ट के लिए जो जमीन मांगी थी वो जमीन बिहार सरकार ने मंत्रालय को दे दी है। अब काम शुरू करना केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है। दरभंगा एयरपोर्ट के जमीन के अधिग्रहण का काम भी बहुत जल्द हो जाएगा। साथ ही पूर्णिया एयरपोर्ट के लिए भी राज्य सरकार काम कर रही है।
दरअसल पिछले दिनों एक रिपोर्ट में कहा गया था कि पटना के बिहटा में जमीन की कमी के कारण एयरपोर्ट को छपरा में शिफ्ट किया जा सकता है। पिछले दिनों केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को एक पत्र लिखा था, जिसमें बिहार के हवाई अड्डों के विस्तार के लिए सीएम नीतीश से मदद मांगी थी। भागलपुर पहुंचे बिहार सरकार के गन्ना उद्योग एवं विधि मंत्री प्रमोद कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि बिहार में भूमि सर्वे का काम चल रहा है। सर्वे में न्यास बोर्ड की परिसंपत्तियों का भी सर्वे किया जा रहा है। सर्वे का काम पूरा होने के बाद उनका डाटा तैयार किया जाएगा, जिसके बाद न्यास बोर्ड की परिसंपत्तियों को लोग कहीं भी देख सकेंगे। इसके लिए पोर्टल भी बनाया जाएगा। एक पोर्टल धार्मिक न्यास बोर्ड का होगा और एक जिला प्रशासन का पोर्टल होगा। सर्वे के बाद पूरे बिहार के मंदिरों और मठों की घेराबंदी भी की जाएगी और जो भी धार्मिक न्यास बोर्ड की परिसंपत्तियों पर अतिक्रमण होगा उसे जिलाधिकारी की पहल पर अंचलाधिकारी के द्वारा मुक्त कराया जाएगा। वहीं गन्ना उद्योग मंत्री ने बिहार के सभी चीनी मिल को नए टेक्नोलॉजी के आधार पर विकसित किए जाने की बात करते हुए कहा कि पहले चीनी का मार्केट वैल्यू कम था, अब ज्यादा हो गया है, क्योंकि अब गन्ना के सीरा से इथेनॉल तैयार करने की कवायद बिहार में प्रारंभ हो रही है, जिसको लेकर नई इथेनॉल नीति बनाई गई है, जिसके बाद नए नए इन्वेस्टर आ रहे हैं, जिसके तहत चीनी मिल के द्वारा 20% इथेनॉल बनाया जाएगा, जिससे राष्ट्रीय स्तर पर विदेशी मुद्रा की बचत होगी।
तो अभी जो चिन्हित हो जाएगा, पहले तो चिन्हित हो जाए, उस उसका पैमाइश हो जाए, तब वहाँ खूंटा हलेगा। अभी जो मंदिर है उसके घेराबंदी हम लोग कर रहे हैं, उस देवी देवता का फोटो भी खींचकर उस पर डालना है। तो जब ये पैमाइश हो जाएगा, ये समझिए कि 1950 का ये न्यास बोर्ड का काम है। और बीच में इसलिए रुक गया था कि भूमि का सर्वेक्षण नहीं हो रहा था, और भूमि का सर्वेक्षण प्रारंभ हुआ है तो ये काम भी प्रारंभ हुआ है। जो चीनी था इसकी मार्केट वैल्यू डाउन था। अब इस चीनी के सीरा से, गुड़ जो गन्ना के सीरा से एथेनॉल नीति आ गया। तो एथेनॉल नीति का मार्केटिंग हो गया कि पेट्रोलियम कंपनी इसको लेगा, 20% एथेनॉल बनाना है तो नए नए इन्वेस्टर इसमें आ रहे हैं। 6 महीना गन्ना के जूस से बनाएगा।
भागलपुर समाहरणालय परिसर स्थित समीक्षा भवन में बिहार सरकार के गन्ना उद्योग एवं विधि मंत्री प्रमोद कुमार की अध्यक्षता में बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में प्रमंडलीय आयुक्त प्रेम सिंह मीना, भागलपुर के जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन, बांका जिलाधिकारी सुहर्ष भगत सहित भागलपुर और बांका के सभी अंचलाधिकारी मौजूद थे। इस दौरान मंत्री ने भागलपुर और बांका जिले में धार्मिक न्यास बोर्ड से संबंधित मंदिर, मठ समेत अन्य स्थलों की वर्तमान स्थिति की समीक्षा करते हुए धार्मिक न्यास बोर्ड की अतिक्रमित परिसंपत्तियों के विषय में भी जानकारी हासिल की और अधिकारियों को धार्मिक न्यास बोर्ड की संपत्ति का सर्वे कराकर जहां भी अतिक्रमण पाया जाता है उसे जल्द से जल्द अतिक्रमण मुक्त कराए जाने का निर्देश भी दिया।